जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे होंगे, मस्त होंगे, ज़बरदस्त होंगे। दोस्तों आ गया हूं मैं आपको लेकर संख्या पद्धति आपका पहला टॉपिक्स। दोस्तों आपका अपने परिवार Reasoning and Math Wallah पे मैं Kuldeep स्वागत करता हूं, अभिवादन करता हूं दोस्तों। तो मैं आपको संख्या पद्धति में जो भी को बेसिक जानकारी है उसको बताने का प्रयास करूंगा। दोस्तों ये जो संख्या पद्धति होता है मैथ की एक धड़कन है, और पता है आपको कि धड़कन के बिना कोई रह नहीं सकता है। इसलिए दोस्तों आप लोगों से गुजारिश है कि इस धड़कन को आप अपना धड़कन बनाइए और जल्दी से अच्छे से अच्छे इसे देखिए। तो मैं स्टार्ट करता हूँ कि जो संख्या पद्धति है, आखिरकार जो नंबर का सिस्टम है वो है क्या आखिरकार। तो इसके लिए मैं पहले इसको डिवाइड करूँगा। जो संख्या होते हैं ये थ्री टाइप्स के होते हैं। पहला होता है वास्तविक संख्या। क्या होता है? वास्तविक संख्या। तो दोस्तों वास्तविक संख्या क्या होता है, रियल नंबर क्या होता है, ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है और अधिकतर क्वेश्चन आपको इसी में से पूछा जाता है दोस्तों। दूसरा होता है काल्पनिक संख्या, काल्पनिक संख्या। और तीसरा होता है सम्मिश्र संख्या, सम्मिश्र संख्या, कॉम्प्लेक्स नंबर। दोस्तों हमें केवल वास्तविक संख्या, रियल संख्या, रियल नंबर को पढ़ना है। काल्पनिक और सम्मिश्र संख्याएं हमारे एग्ज़ाम में नहीं आएंगे, क्योंकि हम प्रतियोगी परीक्षाएं जो हैं, UP POLICE हो गया, railway group D, A L P, S S C, C G L, S S C C G L और आपका T G T, TET, super TET, C TET में देखेंगे। सॉरी बोल दिया हूँ वो पी जी टी के लिए। तो तो दोस्तों वास्तविक संख्या क्या होता है इसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है कि आखिरकार वास्तविक संख्या होती क्या है। तो इसके लिए क्या होती है वास्तविक संख्याएं, जो किताबी जो इसका परिभाषा है ये होता है कि वास्तविक संख्याएं धनात्मक और ऋणात्मक जो पूर्णांक होते हैं उनसे मिलकर बनती हैं और जीरो के साथ होती है। अर्थात कहने का मतलब ये है दोस्तों कि जिन संख्याओं को हम, जिन संख्याओं को हम आ, लाइन ग्राफ जो होता है, उस पर अगर दर्शा देते हैं तो उसे वास्तविक संख्या कहते हैं। लेकिन मेरा मानना यह है दोस्तों कि मेरा मानना यह है कि अपने तरीके से मैं बताऊं तो वास्तविक संख्या उसको कहते हैं जिसका, जिस, जिन भी संख्याओं का, किसी भी संख्या का अगर हम स्क्वायर कर दें, क्या कर दें, स्क्वायर कर दें और वो संख्या पॉजिटिव हो जाए, क्या हो जाए, पॉजिटिव हो जाए, तो उन सभी संख्याओं को हम वास्तविक संख्या कहते हैं। जिस संख्या का अगर हम स्क्वायर करें और वो पॉजिटिव ना हो उसे हम काल्पनिक संख्या कहते हैं। और इन दोनों संख्याओं को अगर कंबाइंड रूप से अगर सम्मिलित करके हम लिखें तो उसे कॉम्प्लेक्स नंबर कहते हैं। ठीक है, तो दोस्तों अब हम वास्तविक संख्या के बारे में पढ़ेंगे, इसका क्लासिफिकेशन कैसे किया गया है और क्या-क्या आते हैं वास्तविक संख्याओं के अंतर्गत। तो दोस्तों वास्तविक संख्या जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं रियल नंबर, क्या कहते हैं, थोड़ा आवाज़ कर रहा है, ठीक है। तो वास्तविक संख्याएं आप तो जान गए कि वास्तविक संख्या क्या होती हैं। सभी संख्याएं वास्तविक संख्या होती हैं, किन्हें छोड़ के जिनका वर्ग करें और क्या पॉजिटिव वैल्यू जो देते हैं वो वास्तविक संख्या होते हैं, जो नेगेटिव वैल्यू देते हैं वो काल्पनिक संख्या होती है। अब इसके बाद आता है वास्तविक संख्याएं के टाइप्स। ये भी टू टाइप्स के होते हैं। कितने टाइप्स के? टू टाइप्स के। एक होता है परिमेय संख्या, परिमेय संख्या, दूसरा होता है अपरिमेय संख्या। दोस्तों परिमेय संख्या को हम रेशनल नंबर बोलते हैं और इसको इरेशनल नंबर बोलते हैं। दोस्तों आइए देखते हैं परिमेय संख्या क्या होती है, किसको कहते हैं परिमेय संख्या। तो दोस्तों जो p by Q के फॉर्म में लिखा जाए, किसको, p by Q के फॉर्म, जिस संख्या को p by Q के फॉर्म में हम लिख दें उसे परिमेय संख्या कहते हैं। लेकिन, लेकिन q is not equal to zero, q is not equal to zero. लेकिन दोस्तों जानने वाली बात यह है कि p और q है क्या आखिरकार। तो दोस्तों p और q integer number, integer number मतलब पूर्णांक संख्या। पूर्णांक संख्या किसे कहते हैं यह भी जानना बहुत जरूरी है। पूर्णांक संख्या है दोस्तों धनात्मक और ऋणात्मक। जो लाइन ग्राफ होता है संख्याओं को ऐसे दर्शाया जाता है। ज़ीरो के ज़ीरो के लेफ्ट साइड जो संख्याएँ लिखी जाती हैं उसे निगेटिव इंटीजर या ऋणात्मक पूर्णांक बोलते हैं, और ज़ीरो के जो राइट यानी कि दाएँ साइड जो लिखा जाता है उसे धनात्मक पूर्णांक कहते हैं। दोस्तों मतलब इस साइड जो लिखेंगे number plus one, plus two, plus three ऐसे करते करते प्लस तक, और ये जो होंगे left side minus one, minus two, minus three, minus four, dot dot minus infinity तक, इनफाइनाइट का साइन है। दोस्तों ये तो आपकी हो गई बेसिक जानकारी, अभी बहुत चीज़ें बाकी हैं, घबराइए मत, थोड़ा इंतज़ार कीजिए। तो परिमेय संख्या हम आपको क्या बताएं कि परिमेय संख्या पी पी बाई क्यू के फॉर्म में होती है। पी और क्यू पूर्णांक संख्याएं हैं, पूर्णांक संख्या क्या होती है वो भी हम आपको बता दिए। Q is not equal to zero. दोस्तों होता क्या है कि क्यू को आखिरकार हम क्यू जीरो नहीं कर रहे हैं, क्योंकि पूर्णांक संख्याओं में जीरो तो आता है लेकिन हम क्यू को जीरो क्यों नहीं करेंगे। तो दोस्तों जब हम जीरो में किसी नंबर से डिवाइड करेंगे तो जीरो आएगा, ठीक है। दोस्तों जब किसी नंबर में हम जीरो से डिवाइड करेंगे, ये क्या हुआ कि जीरो में हम किसी नंबर से डिवाइड करेंगे तो जीरो आएगा, किसी नंबर में अगर हम जीरो से डिवाइड करेंगे इनफाइनाइट आएगा, अगर हम जीरो में जीरो से डिवाइड करेंगे तो अपरिभाषित आएगा, है ना। क्या आएगा? अपरिभाषित। दिखाई दे रहा है आपको? ठीक, ठीक है। इसको हम अनडिफाइंड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अनडिफाइंड। हिंदी में बोलते हैं अपरिभाषित, अपरिभाषित। थोड़ा राइटिंग का इशू है लेकिन हो गया। अब देखिए परिमेय संख्याओं में अपरिमेय संख्याएं, जो संख्याएं परिमेय नहीं होती हैं उन्हें अपरिमेय कहते हैं। दोस्तों दूसरा तरीका क्या है चेक करने का कि आखिरकार परिमेय संख्याएं और अपरिमेय संख्याएं में डिफरेंस आखिरकार अगर ऑप्शन दे दे पेपर में हम जल्दी से कैसे करेंगे। तो दोस्तों परिमेय संख्याएं वे सभी संख्याएं, क्या वे सभी संख्याएं दोस्तों, तो परिमेय संख्या को चेक करने के लिए दूसरा तरीका क्या है कि सभी संख्याएं परिमेय होती हैं, किसे छोड़ के, जो करड़ी से बाहर नहीं निकल पाते हैं, अर्थात जो रूट से बाहर नहीं निकलती हैं उन्हें हम अपरिमेय या इरेशनल नंबर बोलते हैं, और जो करड़ी से बाहर निकल जाते हैं उन संख्याओं को हम परिमेय संख्या कहते हैं। इतनी बात ध्यान दीजिएगा, ठीक है। पहले क्या कहे थे कि वास्तविक संख्या क्या होता है, तो हम क्या बोले थे कि वास्तविक संख्या उन्हें कहते हैं जो जिनका स्क्वायर करने पे जो वैल्यू क्या है, पॉजिटिव है, उन्हें हम कहते हैं रियल नंबर। दोस्तों रियल नंबर के टू पार्ट थे, रेशनल नंबर, इरेशनल नंबर। परिमेय संख्या क्या होती है? परिमेय संख्याएं जो करड़ी से बाहर निकल जाती हैं उन्हें परिमेय संख्या कहते हैं, जो करड़ी से बाहर नहीं निकल पाते हैं उन्हें अपरिमेय संख्या अर्थात इरेशनल नंबर बोलते हैं। दोस्तों परिमेय संख्या को अगर चेक करना हो, अगर एग्जाम में पूछ दे तो जैसे पूछ दे सिक्स क्या है, minus seven two under nine. अगर इसमें पूछ दे कि दोस्तों कौन से चार ऑप्शन दिया है, कौन सी संख्याएं अपरिमेय संख्या नहीं है, तो हम चेक करेंगे दोस्तों कि कौन सी संख्याएं क्या पी बाई क्यू के फॉर्म में पहली बात। तो दोस्तों जो होल नंबर होते हैं जिनका डिनोमिनेटर कुछ नहीं होता है, सदैव उनका डिनोमिनेटर वन होता है। ये भी क्या हो गया, परिमेय संख्या हो गया। माइनस सेवन की डिवाइड वन से कर सकते हैं तो भी परिमेय संख्या हो गया। दोस्तों जो और हम आपको लास्ट में क्या बताए थे कि जिन संख्याओं को हम करड़ी से बाहर नहीं निकाल पाते हैं उन्हें परिमेय संख्या नहीं कहते हैं, अर्थात जो संख्याएं करड़ी से बाहर नहीं निकल पाते हैं उन्हें हम अपरिमेय संख्या कहते हैं। तो ये अंडर रूट टू ये रूट से बाहर नहीं निकल पाएगा, लेकिन दोस्तों ये under root three under root nine ये निकल के थ्री हो जाएगा, जैसे हम वन से डिवाइड करके पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो दोस्तों अंडर रूट नाइन ये तो परिमेय संख्या हो गया, लेकिन अंडर रूट जो टू है वो परिमेय संख्या नहीं है। ठीक है, इतना दोस्तों आप ध्यान दीजिएगा। और जो मेरा जो परिभाषा है, एक तो परिभाषा हो गया किताब का कि कैसा होना चाहिए, पी बाई क्यू के फॉर्म में होना चाहिए। पी पी और क्यू क्या है, पूर्णांक संख्या है। लेकिन दोस्तों हमारा जो एक परिभाषा है वो क्या था कि जो संख्याएं करड़ी से बाहर नहीं निकल पाती हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, अपरिमेय संख्या कहते हैं। अर्थात वो सभी संख्याएं परिमेय संख्याएं होती हैं, बस उन्हें छोड़ के जो करड़ी से बाहर नहीं निकल पाते हैं। इतना सी बात है दोस्तों। देखिएगा परिमेय संख्या। दोस्तों परिमेय संख्या को भी दो भागों में हम डिवाइड करते हैं। पहला भाग होता है पूर्णांक, दूसरा भाग होता है भिन्न। पूर्णांक को बोलते हैं इंटीजर, भिन्न को बोलते हैं फ्रैक्शन। ठीक, इतनी बातें आगे। पूर्णांक किसे कहते हैं? तो दोस्तों पूर्णांक उसे कहते हैं जो नंबर लाइन पे, नंबर लाइन पे जीरो के राइट साइड या फिर धनात्मक पूर्णांक और ऋणात्मक पूर्णांक को जीरो के साथ लेने पे उन सभी संख्याओं को पूर्णांक संख्या कहते हैं। और फ्रैक्शन जो पी बाई क्यू के फॉर्म में हो उसे भिन्न कहते हैं, फ्रैक्शन कहते हैं। अब दोस्तों ये भी एक टॉपिक है फ्रैक्शन, जो आपको नेक्स्ट, नेक्स्ट लेसन में पढ़ाया जाएगा, क्योंकि मैं इससे पहले वाले वीडियो में आपको सभी यूनिट को डिवाइड करके जो आपके लेसन्स थे, जो आपके टॉपिक्स थे, वो अलग-अलग आपको डिवाइड हम कर दिए थे। तो फ्रैक्शन में हम पढ़ेंगे कि कौन से साधारण भिन्न होते हैं, कौन से असाधारण भिन्न होते हैं, कौन से शांत भिन्न होते हैं, कौन से अशांत भिन्न होते हैं, है ना, कंटिन्यूअस, डिसकंटिन्यूअस, और उसमें भी परिमेय संख्याएं अगर देखना हो, चेक करना हो तो वो भी देखा जाएगा। अब पूर्णांक संख्या में दोस्तों आपको हमने बता दिया all positive all negative with zero is called integer number. तो दोस्तों जीरो के राइट साइड जो नंबर होते हैं उनको हम धनात्मक पूर्णांक बोलते हैं और ये प्लस इन्फिनिटी तक जाता है। दोस्तों जीरो के लेफ्ट साइड जो नंबर्स होते हैं उन्हें हम ऋणात्मक संख्या कहते हैं और ये माइनस नेगेटिव तक जाता है। दोस्तों जो निगेटिव इंटीजर्स होते हैं उनमें क्या होता है कि जो जीरो के जितना करीब होता है वो उतना ही बड़ा होता है। जैसे अगर हम ये कहा जाए कि माइनस वन और माइनस ट्वेल्व में कौन सी नंबर्स बड़ा है तो हम तुरंत माइनस वन पे जाएंगे। क्यों? क्योंकि ये जीरो के जस्ट करीब। ठीक है दोस्तों, नंबर लाइन पे जो संख्याएं लेफ्ट से राइट जब जाते हैं तो सभी संख्याओं का वैल्यू हमेशा बढ़ता है। ये बात बस आप ध्यान से याद रखिएगा और कुछ नहीं करना है। ठीक है, फिर दोस्तों इसके बाद हम आएंगे पूर्णांक होता क्या है, तो पूर्णांक के बारे में हम पढ़ेंगे। दोस्तों पूर्णांक के बारे में हम आपको बता दिए। अब हम आते हैं, एक संख्या आपका है प्राकृतिक संख्या। क्या है? प्राकृतिक संख्या। प्राकृतिक संख्या जिसे इंग्लिश में नेचुरल नंबर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Natural number. दोस्तों प्राकृतिक संख्याएं उन संख्या को कहते हैं जिनको हम काउंट कर सकते हैं, है ना। आम भाषा में ये कहा जाए कि प्राकृतिक संख्या वो संख्या होती हैं जिन्हें हम सीधे गिन सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः ऐसे, है ना। ठीक है, प्राकृतिक संख्या के बाद आता है आपका दोस्तों पूर्ण संख्या, होल नंबर, पूर्ण संख्या। दोस्तों पूर्ण संख्याएं प्राकृतिक संख्या के साथ जीरो ऐड कर देने पे जो संख्याएं बनती हैं उन्हें प्राकृतिक संख्या कहते हैं, आ, पूर्ण संख्या कहते हैं। प्राकृतिक संख्या आपका हो गया one two three four five six dot dot. पूर्ण संख्या आपका हो गया। प्राकृतिक संख्या बस लेंगे किसके साथ, जीरो के साथ, है ना, इसे पूर्ण संख्या कहेंगे दोस्तों। हो गया, ठीक है। अब दोस्तों प्राकृतिक संख्या हो गया आपका, पूर्ण संख्या हो गया, अब आएगा आपका सम संख्या और विषम संख्या किसे कहते हैं। दोस्तों सम संख्याएं और विषम संख्याएं, फिर अभाज्य संख्याएं, प्राइम नंबर किसे कहते हैं, हाँ, इन सब चीज़ों में आपको बताया जाएगा और इनसे बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन आते हैं दोस्तों। कहा जाता है कि जो नंबर सिस्टम है वो मैथ का धड़कन है, ऐसे ही नहीं कहा जाता है दोस्तों, क्योंकि अगर आप इसको अच्छे से पढ़ लिए तो आधा मैथ पढ़ लिए आप, क्योंकि इनका, इन्हीं का रोल है जो आप आगे जाएंगे तो जो भी चीज़ें रहेंगे पढ़ने के लिए इन्हीं से रिलेटेड, मतलब कि अगर इसको नहीं पढ़ें आप तो और, और सब जो चीज़ें हैं उसको आप सीख ही नहीं पाएंगे। इसलिए मैं आपको जीरो से हीरो बनाना चाहता हूं दोस्तों, इसलिए मैं आपको जो बेसिक चीज़ें हैं उनके बारे में आपको बताने का कोशिश कर रहा हूं कि आपको बेसिक चीज़ें ज़रूर आएँ, आपका जानना ज़रूरी है, ठीक है। आगे सम संख्या, सम संख्या दोस्तों जिनको हिंदी ना समझ में आए तो इंग्लिश में इसको इवन नंबर बोलते हैं, इवन नंबर। दोस्तों सम संख्या क्या होती हैं, तो सम संख्याएं वे संख्या होती हैं जो टू का मल्टीपल हो, अर्थात कहने का मतलब ये है दोस्तों कि अगर हम वो सभी संख्याएं सम संख्या होती हैं जिनमें हम टू से डिवाइड करें और रिमाइंडर जीरो आए, अर्थात कहने का मतलब ये है दोस्तों कि अगर टू से हम भाग दें, अगर शेषफल जीरो आ जाए तो जाहिर सी बात है ये कहा जाएगा कि जो संख्या है वो सम संख्या है, ठीक है। और जब टू से डिवाइड करेंगे और रिमाइंडर कुछ बचेगा, अर्थात रिमाइंडर हमेशा वन ही बचेगा, टू से अगर डिवाइड करेंगे तो जीरो या वन बचेगा। जब जीरो बचेगा ये कहा जाएगा कि डिवाइड पूरा पूरा चला गया है, और जब वन बचेगा तो इसका मतलब ये है कि जो संख्या है वो क्या है, विषम संख्या है, ऑड नंबर है, ठीक है। तो सम संख्या क्या होती है, टू का मल्टीपल, टू का टेबल पढ़ दीजिए, ऐसे अनंत तक। विषम संख्याएं क्या होती हैं? One, three, five, seven, nine, eleven, thirteen, ऐसे इन्फिनिटी तक। मतलब दोस्तों अगर ये देखा जाए कि सम और सम सम के बीच का जो डिफरेंस होता है वो टू का होता है, और विषम का बीच बीच का जो डिफरेंस होता है वो भी टू का होता है। अर्थात सम और विषम के बीच का जो डिफरेंस होता है वो हमेशा वन होता है। दोस्तों ये सब चीज़ें पढ़ने के बाद आपको हम बताएंगे, आ गए आप अभाज्य संख्या पे। अभाज्य संख्या का दोस्तों बहुत से नाम हैं। अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या इसको बोलते हैं दोस्तों प्राथमिक संख्या। इसी को दोस्तों बोलते हैं रूढ़ संख्या। इसी को हिंदी में लिख देता है क्योंकि प्राइमरी संख्या, यहाँ नीचे लिख दे रहा हूँ, दिखेगा नहीं वहाँ पे, प्राइमरी संख्या, प्राइ प्राइमरी संख्या। इंग्लिश में इसको प्राइम संख्या बोलते हैं दोस्तों, उसी से उच्चारण है प्राइम संख्या। और भी कुछ नाम होते हैं जो अभी ध्यान में नहीं आ रहा है दोस्तों। तो अभाज्य संख्याएं होती क्या हैं, इसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। अभाज्य संख्याएं दोस्तों, अभाज्य संख्याएं उसको कहते हैं जिसका केवल और केवल दो फैक्टर होते हैं। कौन-कौन से? तो कोई भी नंबर हो, कोई भी संख्या हो, कोई भी नंबर हो, उसका फैक्टर हमेशा और हमेशा वन होगा दोस्तों। ये बातें आपको ध्यान में रहे क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। कोई भी नंबर हो वो हमेशा वन से डिवाइड होगा और जो नंबर होगा वो खुद से डिवाइड होगा, अर्थात अगर एन है तो एन से डिवाइड होगा। कहने का मतलब ये है दोस्त कि वे सभी संख्याएं जिनका, जिनका फैक्टर या गुणनखंड सदैव दो हो, केवल और केवल कितने हो, दो हो, उन सभी संख्याओं को हम अभाज्य संख्या कहते हैं, प्रा-, प्राथमिक संख्या या रूढ़ संख्या या प्राइमरी संख्या कहते हैं। ठीक है दोस्तों, ये तो बेसिक चीज़ें हो गई, लेकिन पेपर में आपको चार ऑप्शन देगा और ये पूछेगा कि कौन सी संख्याएं, कौन सी संख्याएं अभाज्य संख्या है। ठीक है, तो क्वेश्चन आपको मैं बता रहा हूँ, इसमें होगा क्वेश्चन।
अभाज्य संख्याओं से रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ मैं आपको बोर्ड पे लिख दिया हूँ। एक क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा और वो विधि बता दूंगा कि कैसे चेक करते हैं आखिरकार कौन सी संख्याएं अभाज्य होती हैं, कौन सी भाज्य होती हैं, अर्थात कौन सी अभाज्य नहीं होती हैं। दोस्तों पहला क्वेश्चन बता दूं या सेकंड, मतलब यहाँ पे एक क्वेश्चन मैं आपको बता दे रहा हूँ, ऊपर वाला ऑप्शन और नीचे वाला आप लोग लगाकर होमवर्क है आपका, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, ठीक है। कोशिश कीजिएगा, अगर ना समझ में आए तो फिर फिर से मैं आपको एक बार और बताऊंगा, और आप प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा कि आपको मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है, और जो भी सुझाव हो वो आप कमेंट करके ज़रूर बताएं, जिससे मैं और अपने आप में सुधार लाऊं और अच्छे से आपको बताने की कोशिश करूं। दोस्तों अभाज्य संख्याएं चेक करने के लिए पहली बात क्या करेंगे, जो ऑप्शन में जो संख्याएं होंगे हम ये चेक करेंगे कि किस संख्या के वर्ग के पास ये संख्याएं होती हैं। अर्थात कहने का मतलब ये है दोस्तों कि कौन सी संख्या का वर्ग जस्ट इसके बाद आता है। तो दोस्तों टेन का स्क्वायर अगर हम करें तो हंड्रेड आएगा, नाइन का स्क्वायर अगर हम करें तो एट्टी वन आएगा। दोस्तों यहाँ पे हम ये देख रहे हैं कि अगर हम टेन का ले लें, अगर हम टेन का स्क्वायर ले लें तो सभी संख्याएं इनके अंडर में आ जाएंगी, किसके, टेन की, ठीक है। तो दोस्तों टेन से टेन से दिखाई दे रहा है कि नहीं यहाँ पे आपको दोस्तों, यहाँ पे दिखाई दे रहा है ना। तो टेन से नीचे जितने भी अभाज्य संख्याएं हैं उनको हम एक बार लिख लेंगे। तो टेन से नीचे पहले टू आता है, सबसे छोटी अभाज्य संख्या है टू है, दो है, ये आपको नहीं बताया हूँ, अभी जस्ट बता दे रहा हूँ। सबसे छोटी अभाज्य संख्या है टू, फिर थ्री, फिर आपके बाद आता है फाइव, फिर आता है सेवन, ठीक, फिर उसके बाद आ जाएगा आपका इलेवन। तो दोस्तों इलेवन को नहीं लेना है। इन संख्याओं से हम चेक करेंगे कि कौन सी संख्याएं इन दी गई संख्या से डिवाइड नहीं हो रही है, कौन सी संख्याएं इन संख्याओं से दी गई, मतलब ये अभाज्य संख्याएं प्राइम नंबर से ये संख्याएं दी गई अगर डिवाइड हो जा रहा है तो वो संख्याएं कभी भी अभाज्य संख्या नहीं होगा दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो दिया गया है टू, थ्री, फाइव और सेवन से चेक करेंगे। तो दोस्तों टू का एक रूल होता है कि अगर टू से जिन संख्याओं को अगर हम डिवाइड करें, अगर उनके यूनिट प्लेस पे अर्थात इकाई, अगर यूँ कहें देसी भाषा में कि पीछे वाले से पहला अंक पे अगर टू से डिवाइड चला जाए या वो संख्या दो के पहाड़ा में आए तो उसे हम ये मानेंगे कि वो पूरी संख्याएं टू से डिवाइड हो जाएगी। तो हम देख रहे हैं दोस्तों टू से अगर हम डिवाइड करें तो नाइन में नहीं जाएगा, सेवन में भी नहीं जाएगा, नाइन में नहीं जाएगा, सेवन में नहीं जाएगा।
तो ये हुआ कि टू से डिवाइड नहीं हो रहा है, ठीक है। थ्री से चेक करेंगे। दोस्तों एक आपका टॉपिक आएगा डिविजिबिलिटी का रूल, जिसमें हम आपको विभाज्यता का नियम पढ़ाएंगे और उसमें इन सब चीज़ों से डिवाइड करने की जो विधियां होंगी आपको बता देंगे, बहुत विस्तार से बताएंगे दोस्तों। बहुत अच्छा टॉपिक है ये और इसी में आता है, number system में आता है। थ्री से डिवाइड करेंगे तो दोस्तों थ्री से डिवाइड करने का एक रूल होता है कि ये जो नंबर से दी दी गई होती हैं उनको अगर डिजिट को अगर हम जोड़ें, जैसे एट और नाइन कितना होगा तो सत्रह होगा, आठ और नौ कितना होगा सत्रह होगा, और सत्रह थ्री के टेबल में नहीं आता है, मतलब कि तीन के पाड़ा में नहीं आता है, है ना। तो इससे भी कट गया, मतलब थ्री से भी ये नहीं डिवाइड हो रहा है, एट्टी नाइन। ये देखें तो आठ और सात जोड़ेंगे तो पंद्रह होगा, जो कि तीन के पहाड़ा में आता है, अर्थात ये तीन से डिवाइड हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो हमें ज्ञाति करना था कि वे संख्याएं बताइए जो अभाज्य नहीं है, अर्थात वे संख्या हमें बताना था जो भाज्य हो, अर्थात किसी से भाग चला जाए। दोस्तों जब थ्री से डिवाइड चला जा रहा है तो ये जो दी गई संख्याएं हैं वो ऑटोमेटिक क्या है, अभाज्य हैं। कभी ऐसा क्वेश्चन पेपर में नहीं देखा कि ये भी भाज्य हो, है ना। लेकिन फिर भी संतुष्टि के लिए आपको चेक करके मैं दिखा दे रहा हूँ कि थ्री से अगर डिवाइड करें तो सेवन और नाइन जोड़ेंगे तो सिक्सटीन होगा, जो कि थ्री से डिवाइड करने पे डिवाइड नहीं जाएगा, अर्थात सात और नौ जोड़ेंगे तो सोलह होगा, तीन से डिवाइड नहीं होगा। नाइन और सेवन जोड़ेंगे तो ये भी सोलह होगा, ये भी नहीं, तीन से डिवाइड होगा। फिर हम पाँच से चेक करेंगे। दोस्तों पाँच से विभाज्यता का एक नियम है कि अगर उसके इकाई प्लेस पे जीरो या पाँच हो तो वो संख्याएं ऑटोमेटिक फाइव से डिवाइड हो जाएंगी। तो ऐसी कोई संख्या यहाँ पे नहीं है जिसके इकाई के स्थान पे यानी कि यूनिट प्लेस पे जीरो या फाइव हो। तो देखिए सेवन है, नाइन है, सेवन है, नाइन है, तो अर्थात क्या हो गया, ये संख्याएं फाइव से चारों संख्याएं डिवाइड नहीं है। सेवन से चेक करेंगे दोस्तों तो सेवन से डिवाइड करके देख लेंगे, सेवन के टेबल में ये भी नहीं आता है, सेवन के टेबल में ये भी नहीं आता है, सेवन के टेबल में ये भी नहीं आता है, सेवन के टेबल में ये। लेकिन दोस्तों ये संख्याएं जो तीनों हैं, ये, ये और ये, ये क्या है, अभाज्य संख्याएं हैं। लेकिन 87 क्या है आपका, भाज्य संख्या है, जो थ्री से डिवाइड चला जाएगा। ठीक है, थ्री से अगर डिवाइड करें तो रिमाइंडर क्या आएगा, जीरो आएगा। अगर थ्री से डिवाइड करेंगे रिमाइंडर जीरो आएगा तो ऑटोमेटिक वो संख्या क्या हो जाएगी, भाज्य संख्या हो जाएंगी, अभाज्य नहीं होगा। अभाज्य का रूल हमने आपको बताया था कि अभाज्य वे संख्या होती है जिनका एच सी एफ यानी कि गुणनखंड केवल और केवल दो ही होता है। दोस्तों ये हुबहूब क्वेश्चन है और नीचे वाला चेक करके आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि इसका आंसर क्या होगा।
दो सौ इक्यावन है, पाँच सौ इकहत्तर है, तीन सौ इकतीस है, तीन सौ इकतालीस है। इनमें से कौन सी संख्याएँ अभाज्य नहीं है अर्थात भाज्य है, ये आप कमेंट में करके ज़रूर बताएँ, सॉल्व करके बताएँ। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, आप देखते रहिए Reasoning and Math Wallah। मैं Kuldeep आपसे विदा लेना चाहता हूँ, फिर कल मिलते हैं आपको एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद दोस्तों।